दोस्तों ये है hero xtreme 160R का स्टील्थ एडिशन और आज की इस वीडियो में इसी के बारे में हम लोग पूरा विस्तार से बात करेंगे। और वीडियो बनाते वक्त मैं आपको सच में बोल रहा हूँ, ये जो एडिशन है, इस जो कलर कॉन्सेप्ट है, ये वाकई में बहुत क्लियर है। अगर आप नज़दीक से जाके इसको देखेंगे तो आपको महसूस होगा बहुत खूबसूरत एडिशन है ये। और इसकी प्राइस मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता दे रहा हूँ, लगभग इसकी प्राइस 1,18,910 रुपये यानी कि 1,18,910 रुपीज़ इसकी एक्स शोरूम प्राइस चल रही है। अगर आप यूपी के किसी भी शहर में हैं तो लगभग यही एक्स शोरूम प्राइस मिलेगी। अगर आप यूपी के बाहर में हैं तो मान के चलिए 2-3 हज़ार का फ़र्क आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, अब विस्तार से बात करेंगे, मैं उसको ऑन रोड प्राइस भी आपको बताऊंगा, जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि कम्प्लीटली कागज़ वगैरह, इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ मिला के ये बाइक कितने में आपको देखने को मिल जाएगी 2022 में। तो बस आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है GRD और आप देख रहे हैं राइट टू नो। वीडियो आपको अच्छी लगे, हमारी मेहनत अच्छी लगे तो अपनी तरफ से एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आपको मैं बता दूं कि ये स्टील्थ एडिशन के अलावा अगर आप देखें कलर कॉन्सेप्ट में तो इसके अलावा भी आपको जो है 4 कलर मिलते हैं, जिसमें एक 100 मिलियन एडिशन होता है और एक रेड में आता है, एक ब्लू में आता है और एक प्योर वाइट में आता है। ठीक है, तो लगभग सारे कलर जो है आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। आप प्लेलिस्ट खोल के चेक करिएगा, आपको हीरो सेक्शन में सारी चीज़ देखने को मिल जाएगी। शुरुआत करते हैं यहाँ पे आगे से। सबसे पहले यहाँ पे डिस्क देखिए, जिसकी साइज़ 276 यानी कि 276 mm रखी गई है। आगे वाला जो आपको टायर मिलता है इसकी साइज़ लगभग कंपनी ने 100/80 यानी कि 100/80 की रखी है और ये 17 यानी 17 इंच का ट्यूबलेस टायर है। उसके ऊपर जो आपको सस्पेंशन मिलता है ये आपको telescopic with anti friction bus suspension देखने को मिल जाता है। और उसके ऊपर आ जाते हैं तो मेन हेडलैम्प पे आते हैं, जो कि आपको fully LED headlamp company provide करती है। इसमें जो आपको साइड लैम्प्स मिलते हैं वो भी आपको फुली LED हैं, यानी कि साइड इंडिकेटर्स हैं वो भी LED हैं, सब कुछ इसमें आपको LED मिलता है। और ये मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। कंपनी ने प्राइस कटिंग कहीं कहीं करी होगी, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई कटिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी। और ये बहुत ही फन टू राइड बाइक है। पर्सनली जितने भी लोग 160 सीसी की बाइक के लिए रिकमेंडेशन मांगते हैं कम बजट में, तो उनको सबसे पहले मैं यही बाइक रिकमेंड करता हूँ। एक बार टेस्ट राइड आपको लेना चाहिए। अगर आप टेस्ट राइड लेते हैं, अगर आप संतुष्ट होते हैं तो आप इस बाइक के साथ जा सकते हैं और ये आपकी फेवरेट बाइक भी बन सकती है। अब हम जरा इसके हैंडल बार पे कंसंट्रेट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो लेफ्ट हैंडल साइड है, यहाँ पे passing switch, low beam, high beam switch और रेड कलर में आपको हैजर्ड स्विच मिल जाता है। हैजर्ड स्विच यानी कि चारों इंडिकेटर एक साथ जलेंगे और बुझेंगे। ठीक है, अच्छा फीचर लगता है मुझे ये, क्योंकि अगर फॉगी समय में या ठंड के समय में या पार्किंग के समय में अगर आप इसे जला देते हैं तो फिर चारों इंडिकेटर जलते हैं और सामने वाले को पता चल जाता है कि वहाँ पे कोई बाइक वगैरह या फिर कार वगैरह खड़ी है। ठीक है, और इसमें राइट हैंडल साइड पे देखिए आपको सिंगल स्विच मिलता है रेड कलर में, जिसे आप पावर कट कर सकते हैं और इसी से सेल्फ स्टार्ट भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी सही चीज़ है। एक ही स्विच आपको मिलता है जिसमें आपको सारे काम हो जाएंगे। अब देखिए मीटर कंसोल पे कंसंट्रेट करिए, यहाँ पे आपको LCD panel company provide करती है और इसमें इंफॉर्मेशन की मैं बात करूँ तो लगभग सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। गियर शिफ्टिंग इंडिकेटर भी कंपनी प्रोवाइड करती है, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर वगैरह तो आपको मिल ही जाता है। और इसमें आपको side stand engine cut off की सुविधा उपलब्ध है। अगर आप साइड स्टैंड लगा होगा तो आपका इंजन ऑफ हो जाएगा। साइड स्टैंड जैसे आप हटाएंगे तभी आप इसके इंजन वगैरह को ऑन कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ इसमें काफ़ी सही चीज़ दी गई है। और फ्यूल इंडिकेटर भी आपको मिलता है, तो आप अपना फ्यूल वगैरह भी चेक कर पाएंगे कि कितना फ्यूल इसमें बचा हुआ है। तो इसके मीटर कंसोल को लेकर कोई शिकायत नहीं है। डे लाइट कंडीशन में भी जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी सही है मीटर कंसोल की, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हम पीछे की तरफ थोड़ा कंसंट्रेट करते हैं। पीछे जो आपको टायर मिलता है इसकी साइज़ कंपनी ने 130/70 यानी कि 130/70 की रखी है और ये 17 यानी 17 इंच का ट्यूबलेस टायर है। पीछे अगर आप डिस्क लेना चाहें तो आप डिस्क ले सकते हैं, अगर डिस्क नहीं लेना चाहें तो नहीं ले सकते हैं। लेकिन जो आप स्टील एडिशन लेंगे इसमें आपको डुअल डिस्क ही मिलेगा, इसमें सिंगल डिस्क का ऑप्शन नहीं है। तो पीछे वाले डिस्क की साइज़ 220 यानी कि 220 mm है। और आपको मैं बता दूं, शुरुआत में मैं बता नहीं पाया, इसमें आपको सिंगल चैनल ABS मिलता है, डुअल चैनल ABS का ऑप्शन अभी तक नहीं है। लेकिन ब्रेकिंग बहुत इंप्रूव्ड है, बहुत बढ़िया है, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। पीछे वाली बात मैंने लगभग आपको बता दी, सस्पेंशन वगैरह आप अगर पीछे वाले सस्पेंशन की मैं बात बताऊं तो ये 7 step rider adjustable monoshock suspension मिलता है। 7 स्टेप तक जो चला रहे हैं इस बाइक को, जो राइडर होंगे वो खुद इसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं इसके इंजन पे। Air cooled 4 stroke 2 valve engine इसमें कंपनी प्रोवाइड करती है। अब यहाँ पे कूलिंग तो खैर एयर कूलिंग ही दे रखी है, मुझे लगता था कि यहाँ पे लिक्विड नहीं तो एटलीस्ट ऑयल कूलिंग जो है कंपनी दे सकती है, हो सकता है आगे मिल जाए देखने को, ठीक है। 163 यानी 163 सीसी का इंजन इसमें लगा हुआ है। मैक्स पावर आपको 15.2 यानी कि 15.2 PS की मिलेगी 8500 RPM पे। और जो मैक्स टॉर्क मिलेगा वो 14 यानी कि 14 न्यूटन मीटर का मिलेगा 6500 RPM पे। तो पावर और टॉर्क आप देख पा रहे होंगे कि इस सेगमेंट के हिसाब से आपको बहुत बढ़िया पावर और टॉर्क मिलता है, आपको ज़्यादा शिकायत नहीं है, ठीक है। 5 गियर्स कंपनी प्रोवाइड करती है, छठे गियर की उतनी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं है, लेकिन अगर आप हाईवे पे हैं, टॉप स्पीड गेन कर रहे हैं तो उस वक्त ऐसा लगता है कि एक गियर और होता तो मज़ा ही आ जाता। फ्यूल टैंक की मैं बात करूँ तो इसमें आपको 12 यानी 12 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। सीटिंग कंफर्ट इसका बहुत बढ़िया है, मैंने बहुत इसको चलाई है इस बाइक को, कोई भी दिक्कत नहीं है सीटिंग कंफर्ट को लेकर। जो पीछे बैठेंगे उनको थोड़ा बहुत जो है एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, अदरवाइज राइडर के लिए बहुत बढ़िया पोस्चर आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। और हाइट की अगर मैं बात करूँ तो देखिए जो इसकी सीट हाइट है 790 mm की है, तो आप लेने से पहले एक बार टेस्ट राइड जरूर ले लीजिएगा। चलिए मैं इस बाइक की लंबाई आपको बता दूं, 2029 यानी कि 2029 mm इसकी लंबाई है। इसकी ऊंचाई है लगभग 1052 mm, व्हील बेस इसका 1327 यानी कि 1327 mm है। ग्राउंड क्लियरेंस इंडियन रोड्स के हिसाब से 167 यानी 167 mm रखा गया है। और इस बाइक का जो पूरा वेट है 139 यानी 139 किलोग्राम की ये बाइक है, लेकिन ये कर्व वेट है। अगर आप पेट्रोल वगैरह भरवाते हैं, कुछ एसेसरीज वगैरह भी लगवाते हैं तो वेट थोड़ा और भी बढ़ जाएगा, ठीक है। दोस्तों इसका माइलेज मैं आपको बता दे रहा हूँ, बहुत से ओनर से मैंने बात करी, सबके माइलेज जो रेंज होते हैं, माइलेज जो आता है उनका निकल के सबका अलग अलग आता है। एक्यूरेट माइलेज किसी का सेम मैच नहीं करता। अगर किसी ने ये कह दिया कि मुझे 40 का माइलेज मिल रहा है तो अगला पर्सन बोले भाई मेरे को कभी करेक्ट 40 का मिल रहा है, ऐसा नहीं होता क्योंकि सबकी राइडिंग स्टाइल अलग अलग होती है, ठीक है। तो आपको बस एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ कि अगर आप सिटी में इस बाइक को चलाते हैं तो 45 यानी 45 तक का माइलेज आपको मिल जाएगा। अगर आप हाईवे पर चलाते हैं तो आप 45 के ऊपर का माइलेज इसमें गेन कर सकते हैं, 50 तक भी माइलेज इसमें आ सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन सिटी में ये सिर्फ 40 से 45 के बीच में ही आपको माइलेज देगी, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए, तो लगभग मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्लियरली इसमें बता दी। अब बात करते हैं इसके ऑन रोड प्राइस की। तो गौर से सुनिएगा कि मैंने 1,18,910 रुपये इसकी एक्स शोरूम प्राइस आपको बताई थी। तो ऑन रोड के लिए जो आप अपना एक बजट रखेंगे वो रखेंगे 1,38,000 से 1,42,000 रुपये, यानी कि 1,38,000 टू 1,42,000 तक अगर आप अपना बजट रखते हैं तो ये बाइक आपको कम्प्लीटली देखने को मिल जाएगी। अब देखिए, ये जो प्राइस मैंने आपको बताई है ये आपके एरिया वाइज थोड़ा बहुत ऊपर नीचे वेरी कर सकता है। कई जगह स्टील्थ एडिशन का प्राइस 1.35 में ही मिल जा रही है तो वो अलग बात है। अदरवाइज़ अगर आप अपना बजट इसी के बीच में रखते हैं तो आप इंडिया के किसी भी कोने में हो, आपको इसी के बीच में ये बाइक देखने को मिल जाएगी। उम्मीद है कि आपके सभी डाउट्स मैं क्लियर कर पाया हूँ। अगर अभी भी आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट में हमसे पूछिएगा या फिर हमारी इंस्टाग्राम आईडी David Rahul GR या फिर राइट टू नो पे हमें फॉलो करके मैसेज वगैरह कर सकते हैं। तो खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और जब भी चले हेलमेट का इस्तेमाल जरूर करिए, बिना हेलमेट के बाइक को राइड मत करिएगा। मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।